Hello friends, welcome to our channel fun veg food. So आज हम बनाने जा रहे हैं Bhature, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। Bhature बनाने के लिए सबसे पहले हम मैदा ले लेंगे, फिर हम उसमें दो से तीन बड़े चम्मच आटा आटा डाल देंगे। अब हम उसमें थोड़ा नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद उसमें हम थोड़ी सी Kasturi Methi डालेंगे। Kasturi Methi आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर हम उसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे हम पानी से नहीं गूंदेंगे, इसके लिए मैं बिसलेरी का सोडा यूज़ कर रही हूँ। आप कोई और सोडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सोडा यूज़ करने से आपके Bhature एकदम फूले फूले बनेंगे। अब हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। आटा हमारा जो है वो ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और बहुत सख्त भी नहीं होना चाहिए। अब आटे को हम एक घंटे के लिए ढककर साइड पे रख देंगे। हम एक छोटी लोई लेंगे, उसमें तेल लगाएंगे। जिस तरह हम पूरी बनाते हैं उसी तरह उसमें तेल लगाकर उसे अच्छे से हम बेल लेंगे। साथ ही हम कढ़ाई में तेल रख देंगे क्योंकि bhatura जो है बिल्कुल गर्म तेल में तला जाएगा। आप नए हैं हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Bhature बिल्कुल फूल रहे हैं। आप इसको हल्का हल्का दबाएंगे और फिर जैसे ही एक तरफ से ये पक जाएगा इसको हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी इसको पकाएंगे। Bhatura तैयार है। अब आप इसको एंजॉय कीजिए चनों के साथ और जल्दी हम अपने चनों की रेसिपी भी यूट्यूब चैनल पर अपने अपलोड करेंगे।